देखो बेटा, हर एक हर वीडियो में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ, एक क्वेश्चन एक वीडियो, ठीक है? अच्छा क्वेश्चन होगा। देखो सबसे पहले ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, prove that the cyclic parallelogram is rectangle. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका उसका CIRCLE चैप्टर का, CIRCLE का लास्ट क्वेश्चन है, बिल्कुल लास्ट, और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन, ठीक है। अब क्वेश्चन करते हैं सॉल्व। तो सबसे पहले हम एक CIRCLE बनाएँगे, उसमें एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल जिसका चारों कोने टच कर रहे हो किस पे, CIRCLE पे। नामकरण करेंगे A B C D. Question ने आपको गिवन क्या बोला कि cyclic parallelogram is a RECTANGLE, इसका मतलब आपको गिवन क्या है, A B C D is a parallelogram. और आपको टू प्रूफ क्या करना है, इसका मतलब A B C D is a RECTANGLE. Done, okay. अब प्रूफ, अब हमें करना कैसे होगा, मुझे पता है अगर ये cyclic parallelogram है, लेकिन पहले साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल तो है ही ना, तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में अपोजिट एंगल का सम क्या होता है, 180। तो लिखेंगे angle A plus angle C, angle A plus angle B का सम क्या होना चाहिए, 180। ओके होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, the sum of, sum of opposite angles of cyclic quadrilateral is supplementary है 180। ओके, अब मुझे बताओ A B C D is a parallelogram. Parallelogram की एक प्रॉपर्टी होती है, अपोजिट एंगल क्या होता है parallelogram में, इक्वल। तो लिखेंगे opposite angles of parallelogram are equal. क्या ये बात बिल्कुल सही है? अगर इक्वल है इसका मतलब ये होगी मेरी पहली इक्वेशन, ये होगी मेरी दूसरी इक्वेशन। तो from equation first and second we get, हमने क्या पाया, कुछ तो बढ़िया पाया ही होगा हमने। तो angle A plus angle C अगर 180 था तो एंगल सी की जगह एंगल ए का नाम लिखा जा सकता है, तो एंगल सी की जगह एंगल ए का ही नाम लिखेंगे। अब हम ट्वाइस ऑफ एंगल ए हो गया बेटा, इज इक्वल टू 180 हो गया। अब एक बात बताओ, अगर एंगल ए की वैल्यू निकाली जाए तो क्या 90 आएगी? इसका मतलब ये 90 हो गया, अगर ये 90 तो इसके सामने वाले भी क्या होगा, 90। ओके, इसका मतलब ये भी 90 हो गया। अब मुझे पता है कि अगर parallelogram में जो आपके साथ वाले एंगल होते हैं एडजेसेंट, तो साथ वाले एंगल का सम क्या होता है, 180। इसका मतलब angle B plus angle C का सम 180 होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? तो sum of, sum of adjacent angles of parallelogram is 180। इसका मतलब अगर एंगल बी 90 मेरा निकल चुका, एंगल सी 90 आ चुका है ना, तो एंगल बी भी क्या आ गया बेटा, बता, खुद सोचो, 90।
इसका मतलब गाइस ये भी 90 हो चुका होगा। हो गया ये भी 90। अभी अगर ये 90 तो उसके अपोजिट भी क्या होगा? 90, क्योंकि हम यहाँ लिख सकते हैं एंगल ए एंगल सी बराबर है तो एंगल बी एंगल डी भी बराबर रहा होगा, रहा होगा कि नहीं रहा होगा? तो इसका मतलब एंगल डी भी क्या आ गया? 90। All the angles of parallelogram are 90 degree, that is it is a it is a rectangle. Clear है? Hence proof. Done. Easy था, उतार लीजिए।